नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Rattanindia Power Ltd. ये स्टॉक 16.90 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में इसने 0.36% का अप मूव दिया था फ्राइडे को। मार्केट कैप हो गई इसकी 9059 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 44.10% है। बुक वैल्यू इसकी 8.13 है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं एंड फेस वैल्यू 10 है। फंडामेंटल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो एनर्जी के सेक्टर का ये स्टॉक है। सेक्टर इसका काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अ, ये स्टॉक 50 डीएमए के ऊपर एंड 200 डीएमए से भी ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। कुछ टाइम पहले ही इसने 24 जुलाई के आसपास ही इसने 50 डीएमए को गोल्डन क्रॉस दिया था। पी रेशियो की बात करें तो यहाँ पे मेंशन नहीं है, किसी को जाननी होगी तो मैं कैलकुलेट करके ज़रूर बता दूंगी। एंड अभी के लिए सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन जो है वो 29.07 पे है and sales quarter on quarter increase हुई थी मार्च में। अब, अ, जुलाई का, अ, सॉरी, अ, जून में जो क्वार्टर एंड हुआ है उसका रिजल्ट आने वाला है एंड रिजल्ट जो आएगा वो आएगा फर्स्ट ऑफ अगस्त को। तो फर्स्ट अगस्त को है थर्सडे, तो थर्सडे को रिजल्ट आने वाला है। एक बार चेक कर लेते हैं कि जून का रिजल्ट यूजुअली कैसा रहता है। तो मार्च से कुछ अच्छा नहीं रहता है। जून का रिजल्ट यहाँ पे तो अच्छा भी आया है, यहाँ पे देख लेते हैं तो यहाँ पे भी अच्छा आया है और यहाँ पे, अ, नहीं अच्छा आया। तो कुछ ऐसा पैटर्न नहीं है जिसको हम एनालाइज कर सकें यहाँ पे। तो यहाँ पे देखें तो कुछ अच्छा नहीं आया है, तो ऐसा कोई पैटर्न नहीं है जिसको हम एनालाइज कर सकें। तो लेट्स, uh, जस्ट लीव इट। अभी शेयर होल्डिंग पैटर्न पे एक बार नज़र मार लेते हैं। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न जून में, अ, प्रमोटर का बिल्कुल इंटैक्ट है। एफ आई आईज़ ने यहाँ पे होल्डिंग बढ़ाई है एंड 2021 से लेके अभी तक की सबसे ज़्यादा मेजर होल्डिंग है एंड होल्डिंग भी छोटी मोटी नहीं बढ़ाई है इन्होंने, three point six, sorry, one point six five percent के आसपास की होल्डिंग बढ़ाई है, जो कि डेढ़ परसेंट से ऊपर है। एंड डी आई आईज़ ने यहाँ पे छोटू सी होल्डिंग कम करी है एंड पब्लिक के पास जो होल्डिंग थी पहले 47.29% थी, अभी 45.67% रह गई है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स की बात करें तो लास्ट क्वार्टर में thirteen lakh twenty two thousand seven hundred forty five थे, इस क्वार्टर में सेवन लैक्स की बढ़त देखने को मिली है, almost twenty lakh, uh, sixty three thousand three hundred thirty seven हो गए। तो 7 लाख की लगभग बढ़त नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स में देखने को मिली है, ये एक अच्छी बात है। एंड ऊपर से शेयर होल्डिंग, अ, जो है पब्लिक के पास वो कम हुई है, तो इसका मतलब लोगों में बट रहा है ये एंड लोग होल्ड करके भी रख रहे हैं। तो अभी के लिए चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए यहाँ पे मैंने बॉलिंजर बैंड लगाया है और, अ, इंडिकेटर एंड ऑसिलेटर मेरा आरएसआई का है। तो एक बार बॉलिंजर बैंड को देख लेते हैं। बॉलिंजर बैंड जो लगाया है हमने उसका माउथ नैरो हो रहा है, डायरेक्शन नीचे को जा रही है, बट ये 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड करा है, ये एक हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है। अभी के लिए देखें ये तो कैंडल जो है हमें रेड मिली है। रेड कैंडल हमें इसलिए मिली है क्योंकि स्टॉक अपनी ओपनिंग से नीचे क्लोज हुआ है। ओपनिंग इसकी गैप अप हुई थी, ओपनिंग से नीचे क्लोज हुआ है, इसलिए रेड कैंडल मिली है। अब थोड़ा सा इसको एनालाइज करते हैं। सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो एक बार देखेंगे। ये S M long term stage 4 पे जा चुका है फिर से। तो ये कब गया है? ये 26 जुलाई को एस एम लॉन्ग टर्म में फिर से चला गया। स्टेज 1 लॉन्ग टर्म पे था, 19 जुलाई को एंड 26 जुलाई को ये निकला और स्टेज फोर पे चला गया। यूजुअली यहाँ पे 90 डेज़ लेता है बट कभी कभी नहीं भी लेता है। कुछ पैरामीटर्स होते हैं, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट मई को गया था, ट्वेंटी फर्स्ट जून को ही निकल गया था, एक महीने बाद ही निकल गया था। तो बड़े सारे पैरामीटर्स होते हैं जिनको ध्यान में रखना पड़ता है, तो वो सेबी ही डिसाइड करता है, सेबी की ही सर्विलांस होती है ये। तो अभी के लिए हम चलते हैं अगेन इसके चार्ट पे। तो अभी के लिए देखिए ये सपोर्ट ना ये बना चुका है स्ट्रॉन्ग वाला, बट अभी भी क्योंकि एस एम स्टेज फोर पे जा चुका है एंड यूजुअली क्या होता है नाइन्टी डेज़ के लिए रहता है, तो हो सकता है कि यहाँ से थोड़ा सी दिक्कत परेशानी का सामना करना पड़े। यहाँ पे हमें अप मूव तो मिला है बट यहाँ पे सेलर्स काफ़ी हावी हुए हैं, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। सेलर्स एक्टिव हो चुके हैं यहाँ पे एंड वॉल्यूम भी है जो वो काफ़ी अच्छा आया है। एंड एक बार डिलीवरी परसेंटेज के ऊपर हम नज़र मारते हैं, डिलीवरी परसेंटेज कितनी है, 66.06% गया है। डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो बहुत स्ट्रॉन्ग डिलीवरी परसेंटेज गया है, बट मुझे लगता है कि यहाँ पे थोड़ा सा दुविधाजनक स्थिति है। एक इसका सपोर्ट जो है वो यहाँ पे भी बनता है जहाँ से ये रिवर्सल लेके आया है, तो वहाँ पे भी जहाँ पे एक्चुअली इसकी क्लोजिंग है तो वहाँ पे भी इसका सपोर्ट बनता है। बट अब I don't know कि इसके सपोर्ट को ये ब्रीच करेगा कि नहीं करेगा, तो कल की कैंडल भी बहुत ज़रूरी है एंड एस एम स्टेज फोर पे भी चला गया है, तो हो सकता है कि इसकी थोड़ी सी यहाँ पे जो you know volume है वो ड्रॉप हो जाए। अगर वॉल्यूम ड्रॉप होता है तो मुझे लगता है फिर ये स्टॉक थोड़ा सा करेक्ट हो सकता है एंड ये स्टॉक बड़े आराम से मुझे लगता है कि फिर से ये फिफ्टीन रुपीज़ के आसपास ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। अब एक बार इसकी वीकली कैंडल चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं, उसके बाद थोड़ा सा एंट्री पॉइंट को भी डिस्कस करेंगे। तो अगर यहाँ पे देखें तो मुझे स्टॉक ये बायर्स के हाथ में दिख रहा है क्योंकि इसको बिल्कुल यहाँ पे रिवर्सल मिला हुआ है चैनल से एंड रिवर्सल मिलने के बाद ये ज़रूर रेजिस्टेंस पे है। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई यहाँ पे 63.53 पे है एंड आरएसआई यहाँ पे 60 पे अपना हॉल्ट बना के वापस गई है, तो ये भी एक अच्छा मूव है कि आरएसआई अपना हॉल्ट बना के गई है एंड यहाँ पे गिरावट के बाद ये रिवर्सल मिला है, तो इसके साथ साथ दूसरी कैंडल का मिलना भी काफ़ी ज़रूरी है जो हमारी कंफर्मेशन कैंडल हो सकती है। तो अभी के लिए वीकली चार्ट पे तो मुझे ये रिवर्सल स्ट्रॉन्ग लग रहा है, बट डेली चार्ट पे थोड़ी सी दुविधाजनक स्थिति लग रही है क्योंकि फैक्टर जो मेन आता है वो इस चीज़ का आता है S M long term stage four का, इसका फैक्टर बहुत स्ट्रॉन्ग आता है। तो मंडे को किस तरीके से ये इसको लेता है वो बड़ा ज़रूरी है। ऊपर से अगर इसके वॉल्यूम को देखें तो 24 मिलियन, 20, 14 मिलियन एंड सौ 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 तो इतना आ रहा है, तो यहाँ पे ठीक है गिरावट के टाइम आ रहा है इतना, तो मुझे लगता है इसको थोड़ा सा ध्यान में रख के चलना पड़ेगा। एंड यहाँ पे जो पहले दो दिन अपर सर्किट दे चुका है इसकी वजह से ये सर्विलांस में एकदम से चला गया एंड अभी के लिए जो ये सर्विलांस में गया है तो इसकी वजह से मुझे लगता है कि थोड़ा सा इसको हिकअप का सामना करना पड़ सकता है। दूसरा वॉल्यूम जो है इसमें मतलब तैंतीस करोड़ का वॉल्यूम है, इसमें इक्कीस करोड़ का वॉल्यूम है, तो इस स्टॉक में ना यूजुअली काफ़ी हद तक वॉल्यूम रहता है और जब कम वॉल्यूम रहता है तो ये कभी ना कहीं सर्विलांस में होता है तो उसी टाइम पे इसका कम वॉल्यूम होता है। यहाँ पे वॉल्यूम कब ड्रॉप हुआ था? थर्टीन फरवरी को वॉल्यूम ड्रॉप हुआ था। एक बार देख लेते हैं कि ये सर्विलांस में कब गया था। तो ये गया था ट्वेंटी फर्स्ट मई को गया था। उससे पहले देखिए ये स्टेज फोर पे गया था सर्विलांस में एंड नाइन्टी डेज़ के बाद निकला था। तो स्टेज फोर पे आठ फरवरी को गया था, एट्थ ऑफ फरवरी को गया था। एंड वॉल्यूम की बात करते हैं यहाँ पे सेवेंथ फरवरी को काफ़ी अच्छा था। जैसे ही एट्थ फरवरी को ये गया उसके बाद यहाँ पे ड्रॉप इसका स्टार्ट हो गया एंड ड्रॉप होने के बाद ये काफ़ी नीचे गया, वॉल्यूम काफ़ी ड्रॉप हो गया। थर्टियथ ऑफ अप्रैल को यहाँ पे इसका वॉल्यूम फिर से आना चालू हुआ। अब देखते हैं कि कब निकला है ये यहाँ से। तो ये टेंथ ऑफ मे को निकला है, तो ऑफकोर्स सबको पता होता है कि नाइन्टी डेज़ का होता है। तो थर्टियथ अप्रैल को यहाँ पे फिर से वॉल्यूम आना चालू हो गया था। उसके बाद ये सर्विलांस से निकला है और उसके बाद इसमें रन भी देखने को मिला है। तो उसके बाद सर्विलांस से निकलने के बाद ये अपना आ, सारा चेंज करता रहा कि इसके स्टेजेस चेंज होती रही। जैसे ही वन पे पहुंचा फिर से ये चला गया। तो हो सकता है कि यही पैटर्न हमें फिर से देखने को मिले, क्योंकि यहाँ पे भी देखिए यहाँ पे अच्छा मूव मिला, फिर ये सर्विलांस में चला गया, फिर इसका डाउन मूव मिल गया, चैनल के नीचे चला गया। तो हो सकता है कि बहुत बड़ी बात नहीं है, अगर इस पैटर्न को ये फॉलो करता है तो मुझे लगता है कोई बड़ी बात नहीं है कि यहाँ तक भी स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखे, विच इज़ थर्टीन रुपीज़। तो थोड़ा संभल के ज़रूर चलिएगा। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि थर्टीन रुपीज़ के पास पक्का ट्रेड करेगा, बट हो सकता है जिस तरीके का ये पुराना पैटर्न है, जैसे ये मैंने आपको दिखा दिया, डेट्स दिखा दी, जिस तरीके से ये सर्विलांस में गया है और जिस तरीके से सर्विलांस से निकला है, उसके बीच का जो ये तीन महीने हैं वो तीन महीने बिल्कुल यहाँ पे डेड वॉल्यूम रहा है। आप खुद देख लीजिए कि यहाँ पे कितना वॉल्यूम रहा है, तो काफ़ी डेड वॉल्यूम रहा है। यहाँ पे 55 मिलियन का भी आया है, बट यूजली जो है वो 10 25 ये मिलियन का रहा है एंड ये स्टॉक वैसा है नहीं कि इतना मिलियन का वॉल्यूम रहे, ठीक है। तो अभी के लिए फ्रेश एंट्री की अगर बात करें तो ट्रेडिंग व्यू ने तो यहाँ पे बाई का सिग्नल दिया है टेक्निकल एनालिसिस, बट मुझे लगता है कि बाई का यहाँ पे नहीं बनता। कल एक बार कैंडल को चेक करना चाहिए, क्योंकि ट्रेडिंग व्यू जो है वो कैंडल स्टिक को एनालाइज कर रहा है, वो एएसएम सर्विलांस को नहीं काउंट कर रहा है। ये जो हमने पैटर्न अभी रीड किया है, ये 90 डेज़ का जो पहले गया था, ये सर्विलांस में फिर निकला था, वो नहीं रीड कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें रीड करनी पड़ती हैं। तो ये ह्यूमन टच बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वो तो बोट्स होते हैं, बोट्स इसको करते हैं, कोई इंसान आके ये नई चीज़ें सिलेक्ट कर रहा है। तो मुझे लगता है इस चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा। एंड अगर इसको रेजिस्टेंस सॉरी इसको अगर वो दिक्कत नहीं भी आती है अगर इसकी, तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है ये वाली काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगी, जो कि है सेवनटीन पॉइंट नाइन ज़ीरो की, एंड uh, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहेगी। उसके बाद ये uh, काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगी। तो इसका फाइव परसेंट का प्राइस बैंड है, तो मुझे लगता है हर्डल इसके रास्ते में बहुत है। उसके बाद तो uh, और भी रेजिस्टेंस है, यहाँ पे आएगी नाइनटीन पे रेजिस्टेंस आएगी, तो मुझे लगता है नाइनटीन तक पहुँचना भी इसका थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है अभी। अब एक फैक्टर और है यहाँ पे। अब दूसरा फैक्टर क्या है, कि फर्स्ट ऑफ अगस्त को आ रहा है इसका रिजल्ट, तो वो भी चीज़ एक मायने रखती है कि अगर रिजल्ट आ जाता है बहुत अच्छा, राइट, जो कि हो सकता है कि अच्छा जाए। वैसे पैटर्न तो इसका बोल रहा है कि जून का रिजल्ट इतना अच्छा नहीं आता है, बट अगर इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आ जाता है, जो कि लास्ट ईयर लास्ट जून में जो इसका रिजल्ट आया था वो मैं आपको बता देती हूँ, इसे मैंने देखा भी था और बताया भी था कि इसका रिजल्ट कुछ खास नहीं आया है। इसका रिजल्ट सिर्फ इसलिए अच्छा लग रहा है, लग रहा है क्योंकि अदर इनकम बहुत अच्छी आई है। बट अगर वैसे भी देखा जाए, अदर इनकम को भी निकाल दिया जाए तब भी रिजल्ट पॉजिटिव में था, मतलब जंप तो देखा गया था, ऑफकोर्स अच्छा रिजल्ट था, बट अदर इनकम की वजह से यहाँ पे इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिजल्ट आया था। तो यहाँ पे भी अगर अदर इनकम वाला फैक्टर रहता है, कुछ रहता है, क्योंकि अगर अदर इनकम इतनी ज़्यादा नहीं रहती है तो लोगों को लगेगा ओहो रिजल्ट बड़ा गंदा आ गया, ठीक है। तो ये चीज़ का ज़रूर ध्यान में रखें एंड इसके साथ इसके नीचे गिरने के चांसेस और ज़्यादा बन जाते हैं। तो अब डिपेंड करता है कि अगर, अगर तो अदर इनकम आ गई बड़ी स्ट्रांग, इसके बराबर आ गई, इससे ज़्यादा आ गई, या फिर सेल्स बड़ी स्ट्रांग आ गई एंड बहुत अच्छा रिजल्ट आ गया, तब तो ये स्टॉक को पुश मिल सकता है और जा सकता है। अदरवाइज मुझे लगता है क्योंकि जो सिर्फ ना नेट प्रॉफिट देखते हैं ना और बैलेंस शीट नहीं देखते, उनको सिर्फ ये नंबर्स दिखते हैं, सिर्फ ये नेट प्रॉफिट के नंबर्स दिखते हैं, और अगर ये नंबर देख के चल रहे होंगे तो मुझे लगता है कि नीचे गिर सकता है stock. And honestly not to offend anybody, but ये चीज़ ज़रूर देखने को मिली है कि यूजली स्टॉक मार्केट को जो कि लोग जुआ बोलते हैं, जो कि लोग बोलते हैं कि इसमें तो नुकसान ही होता है, ये तो जुआ है, ये तो लक्की गेम है, और वो बेसिक नॉलेज नहीं लेके आते, तो उनको बैलेंस शीट भी नहीं पढ़नी आती। तो मैं बस इतना बोलूँगी थोड़ा सा संभल के चलें, क्योंकि बैलेंस शीट कितनी भी स्ट्रांग हो, कितनी भी सारी चीज़ें हो, कंपनी ने कितने अच्छे मूव लिए हो, एटी परसेंट ऐसी जनता है जो बिना नॉलेज लेके, और या टीनेजर्स हैं जो बिना नॉलेज लेके कई बार आ जाते हैं। मैं ये नहीं बोल रही कि नॉलेज नहीं है उनको, मैं ये नहीं बोल रही कि मुझे बड़ा सारा नॉलेज है या कोई कोई जो वीडियो देख रहा है उसको बड़ा सारा नॉलेज है। I am just saying, stating the facts कि जो ऐसा होता है। एंड रिटेलर्स में ऐसा होता है कि वही स्टॉक को फियर सेल करते हैं। मैं ये नहीं बोल रही कि वो जानबूझ के करते हैं, वो फियर सेल करते हैं, उनको डर लगता है कि ओहो ये क्या हो गया, क्योंकि नॉलेज नहीं होता है पूरा कि कब निकलना है स्टॉक से। मुझे लगता है स्टॉक में घुसने से ज़्यादा ये ज़रूरी पता होना होता है कि निकलना कब है। तो जब पता नहीं होता है कब निकलना है तो फियर सेल होता है, और भेड़ चाल में खरीद लेते हैं और भेड़ चाल में बेच देते हैं, तो वहाँ पे दिक्कत आ जाती है इसमें। तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान में रखें, क्योंकि ये, ये वाला जो है, ये वाली जो अदर इनकम वाला है, इस बार गेम करेगा मुझे लग रहा है, तो उस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रख के चले। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे स्टॉक गिरने के चांसेस ज़्यादा बन रहे हैं, तो सो-, तो थोड़ा संभल के चलिए। इसलिए मैं यहाँ पे होती मैं बिल्कुल एंट्री नहीं बनाती, रिजल्ट का वेट करती, फिर उसके बाद देखती कि रिजल्ट कैसा रहा है। अदर इनकम बड़ी स्ट्रांग आ गई तब तो ठीक है। तो मैं कोई टारगेट नहीं लेके चल रही, मतलब मैं होती, मेरी अगर सलाह लेनी है, वैसे तो किसी ने पूछा नहीं बट <laughs> मेरी सलाह लेनी है तो मैं big no, big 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 no, caps caps lock on, big no है मेरी तरफ से कि एंट्री बिल्कुल नहीं बनानी चाहिए इसमें, थोड़ा सा दूरी बना के रखें, ठीक है। बाकी ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है, तो आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।